Accounting No Problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ R.T. चली प्राइम की इस वीडियो सीरीज के आज की अध्याय में हम आपको बताएंगे लेजर्स को अल्टर और डिलीट कैसे करते हैं इससे पहले वाली दो वीडियो में हमने आपको क्रमश सिंगल लेजर और मल्टिपल लेजर्स बनाना बताया था इस वीडियो में हम आपको लेजर्स को अल्टर और डिलीट करना बताएंगे तो आज के अध्याय में सबसे पहले हम देखेंगे किसी एक लेजर यानी सिंगल लेजर को अल्टर कैसे करते हैं अभी हम Gateway of Tele पर हैं यहां किसी भी option का उप्योग करने के लिए उसे सिलेक्ट करना होता है उसके तीन तरीके हैं पहला अप या डाउन एरो की से उस पर जाएं और एंटर प्रेस करें दूसरा माउस से सीधे उस option पर जाकर उस पर क्लिक करें और तीसरा आप यहां देख रहे हैं सभी options में एक अक्षर capital और bold है और उसका color नीला है दरसल यह अक्षर उन options की shortcut keys हैं चलिए आगे बढ़ते हैं किसे भी masters में alter करने के लिए हमें alter option पर जाना होता है और जैसा कि आप देख रहे हैं इसकी shortcut key है A हम A प्रेस कर रहे हैं यह list of masters आ रही है हम legers में alteration यानि की बदलाव करना चाहते हैं तो यहां से हमें legers select करना होगा देखिए ऐसा करते ही list of legers आ गई है और इस list में सभी legers के नाम दिखाई पड़ रहे हैं आप just laser को alter करना चाहते हैं उसे select करें जैसे कि हमने supplier अशुक traders को select किया यह देखिए laser alteration window आ गई है इसमें laser बनाते समय आपने जो भी details दी होंगी वो दिखाई पड़ेंगी यहां से आप नाम, group, mailing details या opening balance अत्यादी जिसमें भी changes करना चाहें कर सकते हैं हम mailing details में कुछ changes कर रहे हैं अब इस window को control और A keys प्रेस करके accept कर लेते हैं और आब escape की प्रेस करते हुए gateway of tally पर चलते हैं अब आपको बताते हैं कि किसी laser को स्थाई रूप से कैसे समाप्त करते हैं यानि उसे delete कैसे करते हैं उसके लिए भी आपको alter में ही जाना होगा यह अभी हम gateway of tally पर हैं alter में जाने के लिए एक ही प्रेस करेंगे यहां laser select करेंगे अब वो laser select करें जिससे आप delete करना चाहते हैं यह देखिए laser alteration window आ गई है इस screen पर alter और d एक साथ प्रेस करें एक छोटी window आएगी जिसमें आपसे पुछा जाएगा कि क्या आप इससे delete करना चाहते हैं यदि हां तो y या enter प्रेस करें और यदि नहीं तो n प्रेस करें यहां पर एक महत्वपून बात ध्यान रखें कि जब आप किसी laser में कोई transaction कर लेते हैं यानि किसी laser को लेकर कोई voucher entry कर लेते हैं तो उसे delete नहीं किया जा सकता ऐसी स्थिती में alter और d प्रेस करने पर भी delete का कोई message नहीं आएगा यहां हम इस laser को delete करना चाहते हैं इसलिए enter प्रेस कर रहे हैं देखिए ऐसा करते ही हम list of lasers पर आ गए हैं और हमने जो laser अभी delete किया था वो अब यहां पर दिखाई नहीं पड़ रहा है चलिए अब आपको बता देते हैं multiple lasers में alteration कैसे करते हैं उसके लिए chart of accounts पर जाना होगा जिसके लिए हम H key प्रेस कर रहे हैं यहां पर lasers highlighted है, enter प्रेस करें यह देखिए chart of accounts की screen आ रही है यहां पर multi masters में जाने के लिए alter और H keys प्रेस करेंगे अब यहां पर दिखाई पड़ रहे, multi alter को select करेंगे ऐसा करते ही select group की screen open हो जाएगी और list of groups दिखाई पड़ेगी यदि आपको किसी एक group में बनाए गए lasers में कोई changes करना है जैसे कि उनके नाम, group या opening balance में कोई change करना है तो उस group को select कर लें जैसे यहां पर हम bank accounts group को select करके enterprise कर रहे हैं ऐसा करते ही multi ledger alteration window खुल जाएगी यहां पर आप देख सकते हमने bank group में दो ledgers बना रखे हैं इन में से state bank of india का नाम और group दोनों ही सही हैं पर दूसरी जो bank है उसका नाम bank of india न होते हुए bank of maharashtra है और इस bank से हमने cc limit ली हुई है यानि यह ledger bank accounts group में न होकर bank occ account group में होना चाहिए तो हमको यहां पर changes करना होंगे तो हम यह changes कर देते हैं यहां अपने ध्यान दिया होगा कि हमने bank occ account select किया था पर यहां bank od account लिखा हुआ दिखाई पड़ रहा है वास्ता में यह एक हे group के दो नाम है और इस बारे में हमने आपको list of accounts में बताया भी था कि tally ने कई groups और subgroups को दो-दो नाम दिये हुए हैं यहां से यदि आपको opening balance डालना हो या उसमें कोई changes करना हो तो वो भी आप कर सकते हैं अब इस window को accept कर लेते हैं window को accept करते ही हम वापस select group की screen पर आ गए हैं जिसमें list of groups दिखाई पड़ रही है चलिए अब हम किसी भी group के अंदर बने layers को एक साथ कैसे alter कर सकते हैं यह देख लेते हैं उसके लिए all item को select करें देखें ऐसा करते ही multi-layger alteration window आ गई है जिसमें सभी layers के नाम आ रहे हैं और उनके आगे वो जिस group में बने हैं उनके नाम भी दिखाई पड़ रहे हैं इसके अलावा यदि आपने कोई opening balance दिया होगा तो वो भी यहां पर दिखाई पड़ेगा जैसा कि हमने अभी आपको इसके पहले बताया था उसी तरह आप यहां भी किसी ledger के नाम, group या opening balance में changes कर सकते हैं उदारन के लिए हमने गलती से अपने customer सुरेश and company का ledger sundry creditors group में खोल लिया था तो उसे ठीक करके sundry dators group में कर देते हैं इसी तरह हम proprietor capital account का नाम बदल कर capital account करना चाहते हैं, वो कर देते हैं इसी तरह से ledger में और भी जो कोई changes करना हो वो किये जा सकते हैं अब हमें कोई change नहीं करना है, इसलिए हम इस window को accept कर लेते हैं दोस्तो हम हर वीडियो में कुछ नई बातें detail में समझाते हैं और बाद में short में उनका उपयोग करते हैं यदि आप चाहते हैं कि कुछ भी उपयोगी सीखने से आप वन्चित ना रह जाएं तो क्रप्या सभी वीडियो को क्रमानुसार ही देखें इस वीडियो में हमने single ledger और multiple ledgers में alteration कैसे करते हैं ये बताया साथ ही ledger को delete कैसे करते हैं ये भी बताया इसके बाद वाली वीडियो में आप जानेंगे कि source documents क्या है और tally में उनका क्या उपयोग है करते हैं